हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आप सभी का IGNOU GUIDANCE में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने कहा था कि तीन बजे मैं लाइव आऊंगी, आई थी लेकिन कुछ प्रॉब्लम हो रही थी, टेक्निकल प्रॉब्लम हो रही थी। चलिए इस वीडियो को मैं डाल देती हूँ, अपलोड कर देती हूँ, आप वॉच कर लीजिएगा। और ये साहित्य का आस्वादन से है, B H D F one zero one का, ठीक है ना, ब्लॉक थ्री का है। और इसमें आज हम देखेंगे जो महादेवी वर्मा ने जीने की कला लिखा है उससे यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेंगे, क्योंकि ये जनरली हर एक एग्जाम में इस इस टॉपिक से संबंधित इस शीर्षक से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो चलिए पहले प्रश्न देख लेते हैं, then उसके बाद उत्तर को देखते हैं।
जीने की कला निबंध में नारी दुर्दशा के लिए एक सीमा तक नारियों को भी किस प्रकार जिम्मेदार बताया गया, महादेवी वर्मा ने किस तरह उनको जिम्मेदार बताया है, ये क्वेश्चन आपका इसमें बनता है। यहाँ पे देखिए, अब चलिए देख लेते हैं, आपको सभी के आंसर जो है यहीं पे मिलेंगे, ठीक है। और मैंने जो एक लेटर वाला पत्र लेखन का वीडियो डाला था उसमें पी डी एफ मुझसे रह गई है डालने के लिए, तो प्लीज़ आप उसे वॉच कर लीजिएगा। इस वीडियो के बाद मैं उसमें पी डी एफ का लिंक दे दूंगी, ठीक है। तो चलिए फिर यहाँ पे हम देख लेते हैं जल्दी से कि एक क्वेश्चन आपका बन सकता है कि विवेचनात्मक शैली की मूलभूत विशेषता क्या है, क्योंकि महादेवी वर्मा साहित्य जगत की एक महत्वपूर्ण जानी मानी जो है वो राइटर हैं। आपको पता है, आप किसी कोई ऐसा एक इंसान नहीं होगा जो जानता हो साहित्य के बारे में और जो कहे कि मैं महादेवी वर्मा को नहीं जानता, है ना। तो इसलिए इनकी विवेचनात्मक शैली की जो मूलभूत विशेषताएं क्या होती हैं, ये आ सकता है कि जीने की कला की विवेचनात्मक शैली की मूलभूत विशेषता बताइए, जो महादेवी वर्मा ने की जो एकांकी है, ठीक है ना, या जो कहानी है उसकी विवेचनात्मक शैली की विशेषता बताना है। तो देखिए इसमें मूलभूत विशेषता होती है बुद्धि, विवेक, तर्क वितर्क, ठीक है ना। इनकी विवेचनात्मक शैली की मूलभूत जो विशेषता होती है वो यही चीज होती है, ठीक है। यानी कि बुद्धि, विवेक, तर्क वितर्क की प्रधानता होती है और विषय की व्याख्या, उनके विश्लेषण, उनके पक्ष विपक्ष का खंडन मंडन करते हुए प्राय भावना या अनुभूति का सहारा नहीं लिया जाता या अपेक्षाकृत बहुत कम लिया जाता है, ठीक है। लेकिन इस निबंध की विवेचनात्मक शैली में भावात्मक आग्रह का स्वर स्थान स्थान पर तीव्रता से प्रकट हुआ दिखाई दिया है। देखिए विवेचनात्मक शैली की मूलभूत विशेषता जो होती है वो बुद्धि, विवेक, तर्क वितर्क की प्रधानता होती है, ठीक है ना। यहाँ पे विषय की व्याख्या, उसके विश्लेषण, पक्ष विपक्ष का खंडन मंडन करना या फिर जो भावना होती है उसकी अनुभूति का सहारा नहीं लिया जाता है। लेकिन इस निबंध में इस निबंध में जो महादेवी वर्मा जी हैं उन्होंने विवेचनात्मक शैली में भावना भावात्मक जो भावनात्मक आग्रह होता है उसका स्वर का स्थान स्थान पर तीव्रता से प्रकट हुआ दिखाई देता है। मतलब उन्होंने भावनात्मक आग्रह को लिया है इसमें जीने की। तो इतना आपका इसका हो जाएगा, पांच या छह लाइन आपसे बोलता है, ज्यादा नहीं बोलता है। तो आप इसमें बुद्धि का, विवेक का, तर्क वितर्क इनके पॉइंट बना लीजिए, फिर उनको एक्सप्लेन कर दीजिए, ठीक है ना।
क्योंकि जीने की कला निबंध का आरंभ कला के सिद्धांत और व्यवहार पक्ष की परस्पर निर्भरता से होता है, तो इसे स्पष्ट करने के लिए महादेवी ने चित्रकला को उदाहरण के रूप में लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका और इस उसके माध्यम से अन्य कलाओं के लिए सिद्धांत और व्यवहार दोनों की आवश्यकता से रेखांकित किया है। तो यहाँ पे ये आंसर आपका हो जाएगा विवेचनात्मक शैली की विशेषता, यदि आपसे क्वेश्चन पूछता है तो, ठीक है। किस तरह के क्वेश्चन बनते हैं मैं वो आपको बताते चल रही हूँ, साथ में मैं आपको आंसर भी बता रही हूँ, ठीक है ना। चलिए अब हमारा जो अगला क्वेश्चन क्या क्रिएट हो सकता है, पी डी एफ सामने है तो उसे हम थोड़ा सा देख लेते हैं। यदि मान लीजिए क्वेश्चन आपसे पूछता है कि जो जीने की कला है महादेवी वर्मा की, इसका आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए। कभी कभी ये भी क्वेश्चन पूछता है, आपने भी देखा होगा, आलोचनात्मक व्याख्या के लिए क्वेश्चन आता है, तब आपको ये चीजें लिखनी होंगी, ठीक है ना। यहाँ पे ये चीजें दी हुई हैं। आलोचनात्मक व्याख्या में जो कुछ नहीं होना चाहिए वो भी चीजें उसमें की गई हैं। आलोचना करना, तो जैसे यहाँ पे देख लेते हैं कि यहाँ पे महादेवी जी ने अन्य कलाओं की तरह उसमें भी सिद्धांत और व्यवहार पक्ष की अनिवार्यता पर जोर दिया। विषय का विवेचन करते हुए उन्होंने स्पष्ट किया कि जीवन के लिए निर्धारित सिद्धांत उचित अवसर पर उपयुक्त प्रयोग के बिना निरर्थक होकर अनावश्यक बोझ बन जाते हैं। ये आपका प्रतिपाद्य हो सकता है, यही प्रतिपाद्य होता है कि क्या अर्थ निकलता है इस कहानी का, इस निबंध का। और इस प्रक्रिया में अपनी मान्यताओं की पुष्टि के लिए उन्होंने कई उदाहरण भी दिए, जैसे मंत्रोच्चार करने वाले तोते की वाणी की निरर्थकता को रेखांकित किया उन्होंने, और उन्होंने सिद्धांतों के सही अर्थ की जानकारी और कल्याणकारी प्रयोग के अभाव में उन्हें निरर्थक और अहितकारी बताया। इसी तरह जीवन के कुछ स्वीकृत कुछ प्रमुख सिद्धांत थे, सत्य, ब्रूयात, क्षमता, दया, स्वाभाविक स्वाभिभक्ति, ठीक है, स्वाभिभक्ति आदि का भी उदाहरण के रूप में प्रयोग किया था। लेकिन उनके उपयुक्त और कल्याणकारी प्रयोग के महत्व को रेखांकित करते हुए उन्होंने लिखा, उन्होंने ये भी लिखा उन्होंने लिखा कि किसी निर्दोष की प्राण रक्षा के लिए बोला गया असत्य सत्य को श्रेष्ठ माना जाएगा, और इसी तरह किसी अत्याचारी को क्षमा करने वाले व्यक्ति से उसे दंड देने वाला क्रोधी व्यक्ति संसार के लिए अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है। तो एक क्रूर स्वामी की आज्ञा पूर्ण आज्ञा का पालन करने वाले सेवक से उसका विरोध करने वाला सेवक अधिक स्वामी भक्त कहलाएगा। तो यहाँ पे आप इसको आलोचना के रूप में लिख सकते हैं, ये आपका आलोचना ही है कि अगर कहा जाए कि जीने की कला महादेवी वर्मा की जो एक कथा है, एक निबंध है, उसका आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए तो वो आपको वहां पे लिखना पड़ेगा, ठीक है। हमारा जो एक क्वेश्चन था अभिशाप वाला कि उन्होंने नारी को ही क्यों महत्वपूर्ण माना कि जो अत्याचार नारी के ऊपर हो रहे हैं उसकी जिम्मेदार नारी खुद है, ठीक है ना। तो उन्होंने ऐसा क्यों कहा, तो देखिए यहाँ पे उसका आंसर आपको ये मिल रहा है कि नारी जीवन के अभिशाप के लिए सबसे पहले नारी को ही जिम्मेदार साबित करते हुए लेखिका ने यानी महादेवी वर्मा ने पूरी सहानुभूति के साथ उसे अचेत और जागरूक बनाने का प्रयास किया है, ठीक है। यानी अब उन्होंने क्यों ऐसा कहा, तो सतीत्व, पातिव्रत यानी पतिव्रत, त्याग, बलिदान, सहनशीलता, करुणा, स्नेह, ममता के ऊंचे आदर्शों के खूंटे से बंधकर जिस प्रकार उसने अपने आप को असहाय बना दिया है, उसे छोड़कर वह इन आदर्शों के मानवीय महत्व और लक्ष्य को समझे। यानी जनरली नारी को एक रूप दिया जाता है और कहा भी जाता है नारी के लिए कि यार तुम्हारा काम क्या है, घर को संभालना है, हाउस वाइफ बनना है, बच्चों की सेवा करो, मेरी करो, खाना पकाओ, बर्तन झाड़ू पोछा, बस यही तो लाइफ नारी की हो गई है ना। एक माँ का भाव, एक पति को पत्नी का, भाई के लिए बहन का, ये और पिता के लिए माता के लिए पुत्री का जो भाव करुणा होते हैं उनको प्रदर्शित करना, घर में रहना, खूंटे से बात करें यानी घर में रहना, सब चीज़ें करना, बाहर नहीं निकलना। तो ये सब चीज़ें औरत ने खुद अपना लिया है, वो ढल गई है, वो बच, शुरू से बचपन से सुनती आ रही है अपने लिए जिन शब्दों को, जिन वर्णों के लिए कि नारी क्या होती है, नारी में ये रूप देखने को मिलते हैं, तो वो उसी तरह से ढल गई है। तो यहाँ पे एक नारी भी अपनी जिम्मेदार है, हकीकत भी है। यदि हम चाहें और हम कहें कि नहीं ऐसा नहीं है, इसके अलावा भी जो बाहर की दुनिया है, जो पुरुष जहाँ पे वर्क काम करते हैं, हम भी कर सकते हैं, हम भी जा सकते हैं। तो ये जो थॉट हमारी थिंकिंग है, इसे खुद नारी बदल सकती है, कोई और नहीं बदल सकता है। तो जो ये विचार बचपन से भरे जाते हैं, जो पुरातन समय से चले आए हैं, इनसे सिर्फ नारी खुद निकल सकती है, कोई नहीं निकाल सकता। और इसीलिए उन्होंने नारी को ही इसका जिम्मेदार बना दिया। उपयुक्त आदर्श कर्तव्य के बंधन मात्र ना होकर अधिकार के भी साधन भी हैं। उसे इन सिद्धांतों आदर्शों को अपने पैरों की बेड़ियां ना बनाकर इन्हें अपने जीवन के विकास और उत्थान के लिए उपयोग में लाना चाहिए। ठीक है भाई, मैं सहनशील भी हूँ, करुणा भी मुझ में, स्नेह भी है, ममता भी है, त्याग बलिदान सब कुछ है, पतिव्रता भी हूँ, लेकिन साथ साथ में मैं जॉब भी करूंगी, घर को भी संभालूंगी। ये हो सकता है ना, ऐसा तो नहीं है ना कि सभी चीजें घर में रह के की जाए, भाई जॉब करते हुए भी चीजें हो सकती हैं। तो नारी खुद जिम्मेदार है इन सभी चीजों के लिए और महादेवी वर्मा ने इसीलिए नारी को जो है इसका जिम्मेदार माना है, ठीक है ना। तो ये उसका आंसर आपका ये हो जाएगा। इसको आप थोड़ा सा पढ़ लीजिए और बहुत अच्छे से इसको आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे देख लेते हैं थोड़ा सा प्रतिपाद्य जो है कि उपयुक्त विवेचन विश्लेषण से स्पष्ट हो जाता है कि प्रस्तुत जो निबंध का प्रतिपाद्य जो है वेरी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ये क्वेश्चन आ जाए, है ना। जीवन की कला का प्रतिपाद्य से आप क्या समझते हैं बताइए। तो भारतीय नारी जीवन के अभिशाप के विभिन्न पक्षों पहलुओं का उद्घाटन करते हुए उनके कारणों से अवगत कराकर नारी समुदाय को जागरूक बनाना है। क्या मोरल निकलता है, क्या शिक्षा मिलती है इससे? तो हमें शिक्षा यही मिलती है। लेखिका क्या कहना चाह रही है, प्रतिपाद्य का मतलब है लेखक लेखिका क्या कहना चाहते हैं। तो लेखिका ये कहना चाह रही है कि जो भारतीय नारी है उनको अभिशाप के विभिन्न पक्षों पहलुओं का उद्घाटन करना है, उन उद्घाटन करते हुए उनको बताते हुए और किस कारण उनके कारणों से अवगत करा के उन्हें बता कर कि नारी समुदाय को जागरूक बनाना है कि भाई आपके लिए क्या सही है क्या गलत है, इस चीज़ को आप जानिए, ठीक है ना। आपके लिए क्या अभिशाप है, इस चीज़ को आप मत मानिए कि आपके लिए वरदान है, बल्कि अभिशाप है। इन चीज़ को बताना ही ना जो लेखिका है उनका मेन प्रतिपाद्य है, मेन उद्देश्य है, ठीक है।
यहाँ लेखिका ने अपनी और नारी समस्या के लिए कोई समाधान प्रस्तुत नहीं किया, यह कमी आपको महसूस हो सकती है, लेकिन श्रृंखला की कड़ियां शीर्षक के हालांकि यहाँ पे इतना ये इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है, लेकिन आपके लिए अतः अधिकार के इच्छुक व्यक्ति को अधिकार भी अधिकारी भी होना चाहिए। तो मेन इंपॉर्टेंट प्रतिपाद का जो है आपका यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा, ठीक है। I think इसके सभी क्वेश्चंस हो गए हैं। मुझे ऐसा जैसे एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, इसमें दिया हुआ है जो हमने लिया है कि इस निबंध की भाषा संबंधी विशेषताओं को छह पंक्तियों में लिखना है। इस निबंध की शैली के किन्हीं तीन विशेषताओं की चार पंक्तियों में लिखना है। शैली संबंधी इस निबंध के प्रतिपाद के सबसे महत्वपूर्ण पक्ष को चार पंक्तियों में लिखिए। देखिए यहाँ पे प्रतिपाद जो भी जस्ट हम जो आपको बता के आए हैं वही है। यहाँ पे देख लेते हैं व्यक्तित्व की, या तो हो सकता है महादेवी के बारे में पूछ ले कि महादेवी के व्यक्तित्व के बारे में आप बताइए क्या जानते हैं, व्याख्या कीजिए। तो महादेवी के व्यक्तित्व की प्रथम विशेषता नारी हृदय व कोमलता है, ठीक है ना। प्रथम विशेषता क्या है? नारी हृदय और कोमलता है, और किसी भी दुखद मार्मिक प्रसंग पर करुणा से अनुभूति हो जाती है। और उनके व्यक्तित्व की दूसरी विशेषता क्या है? असहाय और उत्पीड़न नारी के प्रति असीम सहानुभूति है। तो देखिए महादेवी वर्मा का व्यक्तित्व भी आपसे पूछ सकता है, ये मुझे सबसे वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगता है, ठीक है, कि महादेवी वर्मा के व्यक्तित्व की विशेषताएं बताइए, महादेवी वर्मा के व्यक्तित्व के बारे में बताइए, ठीक है। तो सबसे पहला है कि नारी हृदय की कोमलता, ठीक है, मतलब वो किसी भी नारी के जितने भी दुख होते हैं उससे क्या होती है, उनको दुख होता है, करुणा से वो भर जाती हैं। और दूसरा है उनका कि असहाय जो उत्पीड़न नारी होती है उनके प्रति सहानुभूति रहती है, ऑलवेज वो करती हैं। और यहाँ पे एक, ठीक है ना, जिसके उदाहरणों से निबंध भरा पड़ा है। और तीसरी जो विशेषता है उनके व्यक्तित्व की वो है अन्याय और अत्याचार के विरुद्ध प्रतिकार और विरोध की प्रवृत्ति। यदि आपके ऊपर अत्याचार हो रहा है नारी के लिए, तो यदि आपके ऊपर अत्याचार हो रहा है तो आप उसका विरोध करिए। ये प्रवृत्ति नारी में पाई जानी चाहिए जो कि बहुत कम पाई जाती है। यही रीजन है कि नारी खुद जिम्मेदार है इन चीज़ों के लिए, ठीक है ना। तो इस निबंध में उनके व्यक्तित्व की तीन विशेषताएं प्रमुखता के साथ उद्घाटित हुई हैं, तीन विशेषताएं यहाँ पे हो गई हैं, ओके, ठीक है ना। नारी हृदय की कोमलता है, फिर इसको यहाँ पे आपको एक्सप्लेन कर देना है। फिर दूसरी विशेषता हो जाती है कि असहाय और उत्पीड़न नारी के प्रति असीम सहानुभूति, जिसको आपको यहाँ पे इसको एक्सप्लेन करके लिख देना है। तीसरी विशेषता होती है अन्याय और अत्याचार के विरुद्ध प्रतिकार और विरोध की प्रवृत्ति, ठीक है ना। अब हमने क्या क्वेश्चन था, भाषा के बारे में था, भाषा की विशेषताओं के बारे में, तो ये आपको लिखना है, उसका आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और एक शैली से भी संबंधित क्वेश्चन था, महादेवी की शैली की प्रमुख विशेषताएं बताइए। तो देखिए उनकी विवेचनात्मकता दूसरी विशेषता है, प्रमुख विशेषता क्या है महादेवी शैली की विवेचनात्मकता। दूसरी विशेषता है विवेचन के साथ भावात्मकता। पहली विशेषता हो गई विवेचनात्मकता, दूसरी विशेषता हो गई विवेचन के साथ भावात्मकता का कुशल संयोजन, तीसरी विशेषता हो गई तर्क वितर्क और खंडन मंडन की बौद्धिकता के स्थान पर विषय की पुष्टि के लिए विभिन्न उदाहरणों और स्वानुभूति जीवन तत्वों का सहारा लेना। तीन विशेषताएं यहाँ पे आपकी हैं महादेवी की शैली की। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए यहाँ निबंध का मुख्य प्रतिपाद्य यहाँ पे भी दे दिया है, वही चीज़ जो आप ऊपर हम पढ़ के आए हैं कि भारतीय नारी जीवन के अभिशापों के विभिन्न पक्षों का उद्घाटन करते हुए इसके वास्तविक कारणों से अवगत कराकर नारी समुदाय को जागृत करना ही मेन इसका प्रतिपाद्य है। और मैं इसीलिए कहती हूँ कि जब भी आप कोई भी बुक पढ़ते हैं तो हमेशा उस बुक का क्या पढ़ना है, आपको सारांश पढ़ना है, क्योंकि ये जो लिया गया है आपके सारांश से लिया गया है और जो सिक्सटीन पॉइंट फाइव के परिवेश में जो क्वेश्चन दिए गए हैं यहाँ पे जो ये इनके आंसर है, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट्स करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर कुछ और ऐसे ही क्वेश्चन हम आपके लिए लेके आते हैं। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।